हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष द्वितीय प्रश्न पत्र बचपन और विकास के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर टेन। दोस्तों, इसके पहले हम शिक्षा मनोविज्ञान की विभिन्न विधियाँ देख रहे थे, जिसमें से आपकी दो विधि अभी आज हम देखेंगे। इसके पहले हम लोग देख चुके हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान की जो अध्ययन विधियां हैं वो मुख्यतः दो हैं, आत्मनिष्ठ विधि और वस्तुनिष्ठ विधि। आत्मनिष्ठ विधि में आत्मनिरीक्षण विधि आती है और गाथा वर्णन या उपाख्यान विधि आती है, और वस्तुनिष्ठ विधि में यहाँ पर हम देखें तो प्रयोगात्मक विधि, तुलनात्मक विधि, मनोभौतिक विधि, विकासात्मक विधि, निरीक्षण विधि या बहिर्दर्शन विधि आती है। व्यक्ति इतिहास विधि, परीक्षण विधि, साक्षात्कार विधि और सांख्यिकी विधि, मनोविश्लेषण विधि और विभेदात्मक विधि। ये सारी विधियाँ हम पढ़ चुके हैं। आज हमें पढ़ना है उपचारात्मक विधि और प्रश्नावली विधि। तो चलिए देखते हैं उपचारात्मक विधि। यह विधि साधारणतः व्यक्ति या आचरण संबंधी जटिलताओं का अध्ययन करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यह व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान की विधि है। इसमें अनेक विधियों का समावेश होता है। दोस्तों, उपचारात्मक विधि में यह विधि छात्रों की जो समस्याएँ हैं शिक्षा अधिगम के प्रति कह सकते हैं, तो उस समस्याओं को दूर करने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। इसमें अनेक विधियों का समावेश होता है। किसी कक्षा में बच्चों की शैक्षिक समस्याएँ जैसे हकलाने की आदत, नवीन बातों को सीखने में भय, आत्मविश्वास की कमी, स्मरण शक्ति ठीक ना होना एवं पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना, साथ ही साथ कक्षा में समायोजन ना बना पाना, अस्थिर बालकों के मनोशारीरिक समस्याओं को समझने के लिए अनेक पक्षों का परीक्षण किया जाता है। तत्पश्चात उसके निराकरण हेतु सहायता दी जाती है। दोस्तों, यहाँ पर जो बालकों की समस्याएँ आती हैं, चाहे वो हकलाने या आदत संबंधी हो कह सकते हैं, हकलाने की आदत हो या फिर उनके अंदर सीखने का डर हो, वो सीखना ना चाहते हो, या उनके अंदर आत्मविश्वास की कमी हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी हो, या फिर उनकी जो स्मरण शक्ति है वो बहुत जल्दी वो कोई चीज़ भूल जाते हैं, उन्हें याद नहीं होता है, या उन्हें किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव होता है, या फिर वो क्लास के जो छात्र हैं उनके साथ अपना समायोजन नहीं कर पा रहे हैं, उनके साथ अपना संबंध नहीं स्थापित कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो बालकों की ये सारी परेशानियाँ आती हैं या उनकी मनोशारीरिक समस्याएँ जो भी हैं, उनका परीक्षण किया जाता है और उस परीक्षण के आधार पर ही जो निष्कर्ष निकलता है, जो परिणाम निकलता है, उसी को आधार बनाकर ही उनकी समस्याओं को दूर किया जाता है। तो इस विधि में इसको क्या कहते हैं? उपचारात्मक विधि कहते हैं। इस विधि के गुण क्या हैं? इस विधि द्वारा बालक के अंदर का भय, चिंता दूर करने का प्रयास करते हैं। जो भी बालक के अंदर भय या चिंता है, पढ़ाई को लेकर, शिक्षा को लेकर या अधिगम को लेकर, वो सारी चीज़ें दूर की जाती हैं। इस विधि में अनेक विधियों का समन्वय है। जो उपचारात्मक विधि है, इसमें अनेक विधियों का समन्वय है। बालकों के व्यवहार को सुधारने में ये विधि सहायक होती है, क्योंकि उसकी मूल जड़ तक जाया जाता है। जो बच्चों में कमियां होती हैं, जो बच्चों की समस्याएँ होती हैं, उसके बाद उसका उपचार किया जाता है। अब इसके दोष क्या क्या हैं? अनुभवी व्यक्ति की आवश्यकता होती है। इसका ये दोष है कि इसके लिए कुशल प्रशिक्षित शिक्षक की आवश्यकता है या अनुभवी एवं प्रशिक्षित व्यक्ति ही इस विधि का प्रयोग कर सकता है। इसमें धन समय की अत्यधिक आवश्यकता होती है। इसमें धन और समय अधिक लगता है। तो प्रश्नावली विधि देखते हैं अब हम, इसमें क्या होता है। इसके गुण और दोष हमने देख लिया उपचारात्मक विधि के, कि इसमें गुण क्या था कि इसमें जो भी कमियां होती हैं उसको, उसका उपचार किया जाता है। और इसके दोष क्या था कि इसमें समय भी अधिक लगता है और धन भी अधिक लगता है, और कह सकते हैं कि इसके लिए एक प्रशिक्षित व्यक्ति की आवश्यकता होती है। अब हम देखेंगे प्रश्नावली विधि। इस विधि में किसी समस्या का अध्ययन करने के लिए कुछ संक्षिप्त प्रश्नों की एक प्रश्नावली तैयार की जाती है और इसे व्यक्ति या किसी समूह को हल करने के लिए दिया जाता है। यहाँ पर हम देखें जो प्रश्नावली विधि है, इसमें भी किसी भी समस्या से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं और उस और उस प्रश्न को व्यक्ति को दिए जाते हैं और इनसे जो प्राप्त उत्तर या अध्ययन एवं विश्लेषण कर, करने पर जो निष्कर्ष और निर्णय निकलता है, उसके आधार पर बालकों की योग्यता, अभिरुचि, रुझान, संवेगात्मक स्थिरता आदि का पता लगाया जाता है। दोस्तों, प्रश्नावली विधि में क्या होता है कि कुछ प्रश्न दिए जाते हैं, छोटे प्रश्न दिए जाते हैं, वो अलग-अलग तरह के होते हैं। तो उसमें बालक के जो भी उसकी योग्यता होती है, जो भी उसकी अभिरुचि या रुझान होता है, इसके संवेगात्मक स्थिरता होती है, उसको ध्यान में रखकर ही ये निर्णय लिया जाता है, ये विश्लेषण किया जाता है कि बालक किस तरफ प्रोग्रेस कर रहा है और किस तरफ नहीं कर रहा है, तो उसकी जो भी कमियां रहती हैं उसको दूर करने का प्रयास किया जाता है। अब देखते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में प्रयोग की जाने वाली प्रश्नावलियों को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। पहला क्या है? खुली प्रश्नावली। खुली प्रश्नावली के प्रश्नों के उत्तर प्रयोज्य स्वतंत्र रूप से दिए जाते हैं, जो इस प्रकार है। आप टेलीफोन देखना क्यों पसंद करते हैं? इस तरह के क्वेश्चन जो खुली प्रश्नावली के अंतर्गत आते हैं। आप सार्वजनिक सभाओं में क्यों जाना चाहते हैं? तो ये हो गई आपकी क्यों का क्वेश्चन, आपको एक लाइन में आंसर देना है। यहाँ पे बंद प्रश्नावली क्या है? बंद प्रश्नावली में प्रश्नों के उत्तर दिए गए उत्तर में से चुनकर देने होते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया रहता है जो इस प्रकार है। क्या आप घूमना पसंद करते हैं? आप घूमना क्यों पसंद करते हैं? स्वास्थ्य लाभ के लिए, आनंद के लिए, बाहर से, घर से बाहर समय बिताने के लिए या मित्रों से मिलने के लिए। तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके गुण क्या हैं? यह विधि साक्षात्कार तथा सर्वेक्षण के लिए बहुत लाभकारी है। इस विधि से प्राप्त आंकड़ों के सांख्यिकीय विश्लेषण किए जाते हैं। यह एक वैज्ञानिक विधि है और इसमें वैधता और विश्वसनीयता रहती है। दोस्तों इस इस विधि का प्रयोग कहाँ किया जाता है? सर्वेक्षण के लिए और साक्षात्कार के लिए। और इसके दोष क्या हैं? प्रश्नों के उत्तर देने में उत्तरदाता अनेक तथ्यों को छिपा जाते हैं। दोस्तों क्योंकि यहाँ पर हमेशा सकारात्मक और मेरिट वाली आंसर ही लोग पसंद करते हैं, तो ये चीज़ जो कैंडिडेट है उनको पता रहता है, तो इसलिए वो अपने हमेशा नैतिक और कह सकते हैं सकारात्मक उत्तर ही देते हैं, लेकिन उनका जो वास्तविक पक्ष है वो उन, उनके सामने नहीं आ पाता है। क्यों नहीं आ पाता? क्योंकि इन्हें ये पता रहता है कि हम अगर नैतिकता के तहत उत्तर देते हैं या सकारात्मक उत्तर देते हैं तो हमारे नंबर अच्छे आएंगे, तो उन्हें ना अपने मार्क्स लाने, अच्छे लाने के चक्कर में वो जो उनकी वास्तविकता है, जो उनका वास्तविक व्यवहार है, वो सामने नहीं आ पाता है। तो ये इसका दोष है। भाषा की समस्या प्रश्नों का उत्तर देने में बाधक होती है और सबकी अब भाषा पर अच्छी पकड़ ना होने की वजह से भी कहीं ना कहीं भाषा की समस्या लोगों के अंदर आती है। और यह विधि केवल शिक्षित व्यक्तियों पर ही लागू होती है। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो प्रश्नावली विधि है, यानी कि जो प्रश्नावली है आपकी, वो क्या आप हम कह सकते हैं कि केवल ये शिक्षित व्यक्तियों के, जो व्यक्ति शिक्षित रहेगा या जानकार रहेगा विषय के बारे में, वही उत्तर यहाँ पर दे पाएगा। तो एक तरह से कह सकते हैं कि इसकी मेरिट और डिमेरिट में, मेरिट में क्या है कि यह विधि साक्षात्कार और सर्वेक्षण के लिए होती है और इसमें आ, इसमें जो प्राप्त आंकड़े और सांख्यिकीय विश्लेषण किए जाते हैं, वो एक तरह से वैज्ञानिक होते हैं। और इसकी दोष क्या क्या होते हैं? दोष में हमने देखा था कि प्रश्नों के उत्तर देने में उत्तरदाता अनेक तथ्यों को छिपा जाते हैं। उन्हें ये पता रहता है कि कौन सा नैतिक उत्तर देने पे या सकारात्मक उत्तर देने पे उन्हें अच्छे मार्क्स गेन होंगे। और कहीं ना कहीं ये जो दोष इसका ये है कि ये केवल शिक्षित व्यक्तियों पर ही लागू होती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये इसका दोष है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे बाल विकास की अवस्था अनुसार शिक्षार्थियों की विशेषताएं। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच.